Hey guys, this is Kapil Kadyan, welcome back to once again. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे चैप्टर नंबर थर्टीन amines. तो आज आपको general introduction, structure of amines, classification of amines and I U P A C nomenclature कराएंगे, जो आपके बोर्ड एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा, यदि आप चैनल पर मेरे साथ फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। तो सबसे पहले जानेंगे what do mean by amines क्या होते हैं कि amines are the derivative of a ammonia. These are obtained by the replacement of a one, two and three hydrogen atom by alkyl और aryl group. ये हमारे पास इसकी जनरल इंट्रोडक्शन है। जो amines है बेसिकली डेरिवेटिव है किसका, अमोनिया का। तो अमोनिया हमारे पास एन एच थ्री। अब इस केस में यदि structure of amines की बात करें कि like is a ammonia, amines also have a trigonal pyramidal structure कि with is a three bond pair and one lone pair of a electron. The amino nitrogen atom is a S P three hybridize. तो इस केस में इसकी structure देखिए, सबसे पहले हमारे पास किसकी बात कर रहे हैं, ट्राई मिथाइल amine की। तो हमारे पास नाइट्रोजन के साथ थ्री मिथाइल ग्रुप लगे पड़े हैं यहाँ पर, और नाइट्रोजन के पास एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। तो इस केस में जो हमारे पास एंगल बनता है यहाँ पर बॉन्ड एंगल, वो कितना है, वन जीरो एट डिग्री। अब ये एक्चुअल एंगल जो हमारे पास one zero nine five degree से क्या है, बेसिकली लेस। तो इस केस में क्या लिखोगे आप कि the bond angle is a less than of a one zero nine five degree due to a lone pair bond pair repulsion. उसके बाद यदि बात करें क्लासिफिकेशन की कि amines are classified as a primary, secondary and tertiary. अब जो amines होते हैं बेसिकली वो प्राइमरी भी होते हैं, secondary and tertiary, depending upon किसके ऊपर डिपेंड करेंगे ये, number of a hydrogen atom replace by the alkyl और aryl group in the ammonia molecules. तो हम यहाँ से समझिए इसको, बेसिकली अमोनिया हमारे पास एन एच थ्री होता है। अब यहाँ से एक एल्काइल ग्रुप लग गया और यहाँ से एक हाइड्रोजन रिप्लेस हो गया, this is a हमारे पास क्या बन गया, primary amine R N H two. अब इस केस में यहाँ से फर्दर फिर हाइड्रोजन रिप्लेस हो गया तो यहाँ पर एक are dash लग गया, this is a secondary amine. तो ये हमारे पास क्या बन गया, सेकेंडरी amine. अब इस केस में फर्दर फिर हाइड्रोजन रिप्लेस हो गया यहाँ से, तो एक हमारे पास फिर फर्दर अल्काइल ग्रुप लग गया, तो इसको हमने आर डबल डैश मान लिया, this is a tertiary amine. तो सिंपल सी बात है बच्चों कि amines classified as a primary, secondary, tertiary depending upon किसके ऊपर डिपेंड करता है, number of a hydrogen atom के ऊपर डिपेंड करेगा। और बेसिकली रिप्लेस बाय किसके द्वारा रिप्लेस किए जाते हैं, अल्काइल और किसी भी एराइल ग्रुप के द्वारा, ठीक है ना। उसके बाद हमारे पास नोमेनक्लेचर। अब हमारे पास जो नोमेनक्लेचर है बेसिकली प्राइमरी amine की तो मैं अलग से कराने वाला हूँ, सेकेंडरी की भी आपको अलग से मिलेगी और जो टर्सरी की है वो भी आपको अलग से मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं nomenclature for a primary amine. तो हमारे पास जो फर्स्ट है यहाँ पर nomenclature C H three C H two N H two. अब इस केस में यदि I U P A C name की बात करें तो कार्बन कितने हैं, टू हमारे पास, तो क्या लिखोगे इसको, this is a ethane, और ई से ही कैंसिल हो जाता है अकॉर्डिंग टू the हमारे पास फंक्शनल ग्रुप जो रूल है, और इसके साथ क्या लगा पड़ा है, amine, तो इसको क्या बोलोगे, इथेन amine. यदि कॉमन नेम की बात करें तो मीथ ईथ, तो हमारे पास इथाइल क्या बन गया, ये amine बन गया।
Next I U P A C nomenclature हमारे पास है C H three C H और उसके ऊपर एन एच टू हमारे पास और उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास सी एच थ्री। अब इस केस में सबसे पहले बच्चों हम बात करेंगे I U P A C nomenclature की। तो कार्बन हमारे पास कितने हैं यहाँ पर थ्री, तो क्या लिखोगे इसको आप, this is a propane. और उसके बाद हमारे पास टू पे क्या पड़ा है, amine ग्रुप। तो ये हमारे पास है, नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री, हमारे पास टू पे क्या है, amine ग्रुप। यदि कॉमन नेम की बात करें तो इसको आप क्या लिखोगे, this is a iso. ये आइसो आ गया ऊपर हमारे पास, this is a iso, और ये कार्बन कितने हैं तीन, तो प्रोपाइल amine. तो क्या लिखोगे इसको आप, आइसो प्रोपाइल amine. नेक्स्ट हमारे पास नंबर थर्ड की यदि बात करते हैं तो C H three C H two C H two और एन एच टू। अब कार्बन तीन है तो इसको आप क्या लिखोगे, this is a propane one amine. One पे क्या है हमारे पास, एन एच टू ग्रुप। यदि कॉमन नेम की बात करें तो हमारे पास क्या बनेगा, एन प्रोपाइल amine की फॉर्मेशन हमारे पास आ जाएगी। एन का मतलब हमारे पास ये नंबर में है तो एन प्रोपाइल और प्रोपाइल के साथ क्या है हमारे पास, amine ग्रुप। नेक्स्ट हमारे पास I U P A C nomenclature है बेसिकली इसके अंदर फोर नंबर की C H three C H two C H two और सी एच टू और एन एच टू। अब कार्बन चार हैं तो क्या लिखोगे आप, this is a butane, और ये हमारे पास ई नहीं लगाना आपने, यहाँ पर सिर्फ ब्यूट ए एन तक लगाना है। वन पे हमारे पास क्या पड़ा है, amine, या वैसे क्या नाम दोगे इसका, कॉमन नेम हमारे पास बनेगा एन ब्यूटाइल amine, क्योंकि ये ब्यूटाइल है और ये हमारे पास क्या है, amine, तो ये हमारे पास बन गया ब्यूटाइल amine. नेक्स्ट नंबर हमारे पास है सी एच थ्री और C H two, C H के साथ ऊपर क्या है सी एच थ्री और एन एच टू। तो इसका हमारे पास सबसे पहले I U P A C nomenclature क्या लिखोगे आप, तो नंबरिंग करोगे, नंबरिंग हमारे पास वन टू थ्री फोर। तो लॉन्गेस्ट चेन देखनी है आपने कार्बन की, तो कार्बन कितने हैं चार, तो ब्यूट और टू पे क्या पड़ा है हमारे पास, amine पड़ा है, तो क्या लिखोगे ब्यूट टू amine. यदि कॉमन नेम की बात करें तो हमारे पास this is a secondary, ये हमारे पास क्या है सेकेंडरी ब्यूटाइल amine. नेक्स्ट हमारे पास है सिक्स नंबर वाला, ये सारे बेसिकली I U P A C nomenclature काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। तो सिक्स वाला हमारे पास है C H three C H और सी एच के ऊपर C H three C H two N H two. अब यहाँ पर लॉन्गेस्ट चेन देखिए कार्बन की कौन सी हमारे पास वन टू थ्री, तो हमारे पास टू पे मिथाइल और उसके बाद कार्बन कितने हैं हमारे पास तीन, तो प्रोपेन और वन पे क्या पड़ा है amine, तो क्या बनेगा two methyl propane one amine. और यदि कॉमन नेम की बात करें तो कॉमन नेम हमारे पास बनेगा iso, this is a iso, और ये हमारे पास कार्बन चार है तो ब्यूटाइल, और ये क्या बन गया amine, तो आइसो ब्यूटाइल amine. नेक्स्ट हमारे पास सेवन नंबर वाला I U P A C nomenclature कई बार एग्जाम्स में ऑलरेडी आ चुका है। तो सी एच थ्री सी के पास हमारे पास ऊपर भी मिथाइल ग्रुप, नीचे भी मिथाइल ग्रुप और एन एच टू। अब इसकी लॉन्गेस्ट चेन देखिए, सबसे पहले आप ऐसे ले सकते हैं वन टू थ्री ले सकते हैं, वन टू थ्री ऐसे ले सकते हैं, या फिर वन टू थ्री ऐसे ले सकते हैं। तो हमारे पास हमने स्टेट ले लिया यहाँ पर। तो टू पे हमारे पास I U P A C nomenclature में मिथाइल है, कार्बन कितने हैं तीन, तो क्या लिखोगे प्रोपेन, और टू पे क्या पड़ा है amine, तो two methyl propane two amine. और यदि कॉमन नेम की बात करें तो कॉमन नेम हमारे पास क्या है यहाँ पर, this is a tertiary, ये टर्सरी फॉर्म में है, यहाँ कोई भी हाइड्रोजन नहीं है।
तो this is a tertiary butyl amine. Carbon चार थे तो इसलिए ब्यूटाइल लगाया और एन एच टू ग्रुप था तो हमारे पास amine. नेक्स्ट हमारे पास एट नंबर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी, कि सी एस थ्री। अब यहाँ पर सी के साथ दो मिथाइल ग्रुप पड़े हैं, C H two N H two. अब इस केस में टू पे हमारे पास नंबरिंग देखिए वो यहाँ से करेंगे, हमारे पास फंक्शनल ग्रुप के पास वन टू थ्री, तो टू पे क्या पड़ा है टू टू, दो टाइम है डाई मिथाइल और ये कार्बन कितने हैं तीन, तो क्या लिखोगे प्रोपेन वन amine. या बेसिकली इसका कॉमन नेम क्या लिख सकते हो आप, this is a neo pentyl. ये हमारे पास कार्बन कितने हैं पाँच, तो this is a neo और नियो फॉर्म में है, टर्सरी फॉर्म में है, तो क्या लिखोगे नियो पेंटाइल amine, आप इसका नेम राइट डाउन कर दोगे। उसके बाद हमारे पास है सेकेंडरी amines के बारे में। सेकेंडरी amines हमारे पास ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। तो यहाँ पर देखिए number one C H three N H और सी एच थ्री। अब इसका जो I U P A C nomenclature होगा बच्चों हमारे पास क्या लिखना है आपने, यहाँ पर वन टू नहीं देना, आप सीधा डायरेक्टली क्या लगाओगे, एन पे हमारे पास क्या पड़ा है मिथाइल और ये हमारे पास क्या बन गया this is a methane amine. तो इसको क्या लिखना है आपने, एन पे हमारे पास मिथाइल और एन पे ही हमारे पास क्या पड़ा है this is a methane amine. और वैसे कॉमन नेम क्या बनेगा, this is a di methyl amine. ये हमारे पास क्या बन गया डाई मिथाइल पड़े हैं और ये amine. नेक्स्ट हमारे पास सेकंड नंबर है C H three N H C H two और सी एच थ्री। अब इसका I U P A C nomenclature हमारे पास क्या होगा, एन पे हमारे पास ये सेकेंडरी फॉर्म में है, एन पे मिथाइल जो छोटे वाला ग्रुप है वो सबसे पहले लेना है। उसके बाद क्या बन गया ये this is a ethane amine, ये हमारे पास बन गया इथेन amine. यदि कॉमन नेम की बात करें तो हमारे पास ये क्या है this is a ethyl और ये हमारे पास कौन सा ग्रुप है इथाइल और this is a methyl और ये हमारे पास amine, इथाइल मिथाइल amine की फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिलेगी। नेक्स्ट हमारे पास है टर्सरी amine की यदि I U P A C nomenclature करते हैं तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये हमारे पास है C S three, C S three पे एन और एन के ऊपर दो मिथाइल ग्रुप, तो इस केस में आप क्या लिखोगे यहाँ पर एन एन। अब टू टाइम्स एन लगाना है आपने क्योंकि एन पे ही मिथाइल है, एन पे ही मिथाइल है, तो एन एन डाई मिथाइल और ये हमारे पास क्या बन गया मिथे amine. नेक्स्ट यदि बात करें कॉमन नेम की तो हमारे पास है this is a tertiary, ये टर्सरी फॉर्म में है, टर्सरी मिथाइल और ये हमारे पास क्या है amine. सेकंड की यदि बात करें इस केस के अंदर C S three N, N पे हमारे पास मिथाइल और यहाँ पर है इथाइल ग्रुप, तो एन हम क्या लिखेंगे यहाँ पर एन एन, हमारे पास एन एन के दो टाइम क्या पड़ा है मिथाइल ग्रुप और उसको हम क्या लिखेंगे this is a ethane amine. और वैसे यदि कॉमन नेम की बात करें तो this is a ethyl और उसके बाद ये डाई मिथाइल amine की फॉर्मेशन हमें यहाँ से इसका नाम राइट डाउन कर देंगे आप। नेक्स्ट हमारे पास थर्ड वाला, थर्ड वाला भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है बेसिकली। अब यहाँ पर C S three, C S three पे एन के ऊपर C H two C S three पड़ा है, इधर भी C H two C S three ethyl group है। अब इसका जो आपने I U P A C nomenclature करना है वो क्या लिखोगे, एन पे हमारे पास क्या है बेसिकली बच्चों इथाइल ग्रुप, एन पे ही हमारे पास है मिथाइल ग्रुप और ये क्या बन गया इथेन amine. या फिर कॉमन नेम क्या बनेगा डाई हमारे पास इथाइल और ये उसके बाद है मिथाइल और ये हमारे पास क्या पड़ा है amine, ये टर्सरी वाले हैं। उसके बाद नंबर फोर की यदि बात करें तो नंबर फोर हमारे पास है बेंजीन के ऊपर एन एच टू ग्रुप। अब इसको हम I U P A C nomenclature क्या लिखेंगे, this is a benza amine. और यदि कॉमन नेम की बात करें तो क्या बनेगा हमारे पास, एनालिन बनेगा। नेक्स्ट हमारे पास है जो इसके अंदर फिफ्थ नंबर वाला बेंजीन के ऊपर एन एच और सी एच थ्री। अब इस केस में एन पे ही हमारे पास क्या पड़ा है, मिथाइल, और this is a हमारे पास क्या बन गया, एनालिन, या फिर कॉमन नेम हमारे पास मिथाइल एनालिन। सिक्स नंबर हमारे पास है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर देखिए ध्यान से कि जो हमारे पास बेंजीन के ऊपर एन और यहाँ पर मिथाइल ग्रुप टू टाइम है, तो इसको आप क्या लिखोगे, this is a N N, two time N है, डाई मिथाइल, और ये हमारे पास क्या बन गया, एनालिन, या फिर इसका कॉमन नेम क्या रहेगा हमारे पास, डाई मिथाइल एनालिन। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम्स के लिए। तो ये हमारे पास I U P A C nomenclature थे जो आपके मैंने आज कराए आपको अपनी इस वीडियो के अंदर। Thanks for watching. तो नेक्स्ट वीडियो में फिर कुछ इंपॉर्टेंट थिंग्स लेके आएंगे। बाय।